अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी मटर पनीर की सब्ज़ी आलूओं के साथ, जिसे हम बनाएँगे प्रेशर कुकर में बहुत ही आसान तरीके से और इसका टेस्ट रेस्टोरेंट जैसे मटर पनीर जैसा ही होगा। जल्दी में अगर आप कुछ अच्छा बनाना चाहते हैं तो मेरे बताए तरीके से मटर पनीर की रेसिपी ज़रूर बनाएँ। रेसिपी अच्छी लगी तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। तो चलिए इसको बनाने का तरीका देख लेते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए पनीर। पनीर मेरा 200 ग्राम है, जिसको मैंने क्यूब्स में कट करके रखा हुआ है। अब इसके लिए एक मसाला तैयार करेंगे तो मैंने लिया है आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच भरकर लिया है लाल मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच हल्दी। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखें ये मसाला बनकर तैयार हो चुका है। अब इस तैयार मसाले को पनीर के टुकड़ों पर डाल दें। मसाला पनीर पर अच्छे से डालकर इस तरीके से मिला लेना है। ये मसाला पनीर के टुकड़ों पर अच्छे से लग जाना चाहिए। देखें इस तरीके से। अब एक कुकर में लेंगे तीन से चार टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसके अंदर मसाला लगे पनीर को इसमें डाल देंगे और अच्छा सा कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। देखें पनीर फ्राई हो चुका है, पनीर पर कलर भी अच्छा सा आ गया है। बस अब इन सब पीसेस को बाहर निकाल लेना है। अब इसी कुकर में डालेंगे चार टेबल स्पून ऑयल। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे कुछ गरम मसाले, जैसे एक टीस्पून ज़ीरा, आठ से दस काली मिर्च, तीन से चार लौंग, दो छोटी इलायची और कुछ सेकंड्स के लिए सौटे कर लेंगे। जैसे ही ज़ीरा लाल हो जाए तब इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक चॉप किया हुआ और दो से तीन हरी मिर्च चॉप की हुई डालकर प्याज को लाइट ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। प्याज पर लाइट ब्राउन कलर आने लग गया है, बस प्याज को इतना ही फ्राई करना है। अब यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक पीस करके रखा हुआ है, इसको डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर अच्छे से मिक्स हो जाए तब इसमें डालें एक टीस्पून भरकर जिंजर गार्लिक का पेस्ट और साथ ही इसमें कुछ पिसे मसाले डालने हैं, जैसे नमक जायके के मुताबिक, भुना ज़ीरा आधा टीस्पून, लाल मिर्चों का पाउडर एक टीस्पून, धनिया पाउडर एक टीस्पून और एक चौथाई टीस्पून हल्दी। अब इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो मसाला शुरू में पनीर पर डाला था उसमें का बचा हुआ मसाला भी इसी में डालकर अच्छे से इस मसाले को दो मिनट तक भून लेना है। दो मिनट इसको भुनते हुए हो चुके हैं, ये मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब इस पॉइंट पर डालेंगे तीन टेबल स्पून दही। दही को मैंने फेंट कर डाला है। थोड़ा सा पानी शामिल करेंगे और इसको मसाले में अच्छे से मिला लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर करेंगे और इसको दो मिनट तक भून लेंगे।
मसाला भुनते हुए दो मिनट हो चुके हैं, ऑयल भी सरफेस पर आ गया है, बस ये मसाला भुनकर तैयार है। अब इसमें डालेंगे मटर। मटर मेरी दो तिहाई कप है और साथ ही इसमें दो मीडियम साइज़ के आलूओं को मोटे टुकड़ों में काट करके रखा हुआ है, ये भी इसमें डालेंगे और मसाले में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब मटर और आलू मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाएँ, तब गैस की फ्लेम को लो पर करेंगे और इसको ढककर अराउंड दो से तीन मिनट तक पका लेंगे। दो मिनट इसको पकते हुए हो चुके हैं। आलू और मटर भी थोड़ा मसाले में अच्छे से पक चुके हैं। बस अब इसमें डाल देना है फ्राई किया हुआ पनीर और साथ ही इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे। मैंने डेढ़ कप पानी डाला है। गाढ़ी या पतली जैसी भी ग्रेवी आप खाते हैं, पानी उसी हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक से दो बार चम्मच चलाएँगे और कुकर की लिड लगाकर इसको दो विसल आने तक पकने देंगे। जब कुकर की गैस रिलीज़ हो जाए तब इसको एक बार चेक कर लेंगे। आलू और मटर दोनों अच्छे से गल चुके हैं। ये सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है। बस आखिर में इसमें दो टेबल स्पून भरकर कटा हरा धनिया डालकर अच्छे से मिला लेंगे। लीजिए मटर पनीर और आलू की सब्ज़ी सर्व करने के लिए एकदम तैयार है। मटर पनीर और आलू की ये सब्ज़ी एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको आलू पसंद ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। खाली मटर पनीर की सब्ज़ी भी इस तरह से कुकर में बनाएँगे तो जल्दी भी बनेगी और टेस्टी भी। इसको आप रोटी के साथ, चावलों के साथ, डिनर या लंच में कभी भी बना सकते हैं। इजी और टेस्टी रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।